स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर अभी तक आपने हमारे preranatvchannel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दीदी प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें, डी एन आर एल एम में जुड़ें और अपने जीवन को निखारें, अपनी गरीबी को दूर करें। तो आप सभी से निवेदन है कि हमारे preranatvchannel से जुड़ जाएं और हमारे preranatvchannel को सब्सक्राइब भी कर लें, क्योंकि दीदी आप सभी को सबसे पहले जानकारी preranatvchannel के माध्यम से ही दी जाएगी। तो चलिए चलते हैं आगे, न ज़्यादा बात करते हुए। जी हाँ, जैसा कि आप लोग स्वयं सहायता समूह के अगर एक महिला हैं तो आप जानती होंगी कि हमारे समूह में सीसीएल कराया जाता है और सीसीएल से लोन नहीं देता है तो महिलाएं काफ़ी परेशान हैं और वो कॉल करती हैं तो कहती हैं दीदी हम लोग का बैंक में सीसीएल हो गया है लेकिन हम लोग को बैंक पैसा नहीं दे रही है और हमारे अधिकारी हमारी मदद नहीं कर रहे हैं। तो पूरे वीडियो में जानते हैं कि क्यों अधिकारी आपकी मदद नहीं कर पाते हैं और आपको बैंक क्यों लोन नहीं देता है। तो वीडियो को छोड़ के ना जाएं, प्लीज़ दीदी वीडियो को देखें और समझें कि आपको सीसीएल का लोन ज़्यादा से ज़्यादा कैसे मिल सकता है। इसलिए बैंक कर देता है लोन देने से इनकार। मोटी सैलरी होने के बावजूद, जी हाँ, मोटी सैलरी होने के बावजूद कई ग्राहकों को बैंक लोन देने से इनकार कर देता है। वजह पूछने पर बैंक का होता है कि आपका सिविल स्कोर अच्छा नहीं है। जी हाँ, आपके समूह का सिविल स्कोर अच्छा नहीं है या फिर निगेटिव है। क्रेडिट कार्ड देने से पहले बैंक ग्राहकों के सिविल स्कोर को खंगालता है, ये पर्सनली करता है और समूह का भी करता है। दरअसल डिजिटल लेन देन की इस दुनिया में हर तरह सुविधाएं अब ऑनलाइन उपलब्ध हैं। आप जो बैंक से लेन देन करते हैं वह सब लोन लेते वक्त देखा जाता है। अक्सर बैंक ग्राहक को क्रेडिट स्कोर के आधार पर ही लोन ऑफर करता है। अगर आपका सिविल स्कोर अच्छा नहीं होगा तो बैंक आपको लोन देने से कतराएगा नहीं। जब आप बैंकों में लोन के लिए अप्लाई करते हैं तो बैंक आपकी क्रेडिट हिस्ट्री चेक करती है कि आपके, जी हाँ, आपने पहले कभी लोन लिया है या नहीं। अगर लोन लिया था तो उसका पेमेंट टाइम पर किया जा रहा या नहीं। बैंक को सिविल स्कोर के जरिए पता चल जाता है कि आपने पास्ट में कोई गड़बड़ी की है, तभी लोन देने से बैंक मना कर देता है।
सिबिल स्कोर खराब होने की वजह अक्सर लोग लोन लेकर सही टाइम पर पेमेंट नहीं करते हैं। देर से ईएमआई भरना, क्रेडिट कार्ड का सही समय पर भुगतान नहीं करना, ऐसे कदम से सिबिल स्कोर पर प्रतिकूल असर पड़ता है। तो स्वयं सहायता समूह की अगर आप महिला हैं तो आप इस बात का ध्यान दें, जब आप पहली बार सीसीएल का पैसा आपके खाते में एक लाख या पचास हज़ार आता है तो उसको समय से भर देना चाहिए, तभी दीदी आप सभी का सिबिल स्कोर अच्छा होगा। इसके अलावा लोन के विषय में बहुत ज़्यादा पूछताछ करने से भी सिबिल स्कोर पर नकारात्मक असर पड़ता है, क्योंकि आप जितने बैंक से संपर्क करेंगे सभी बैंक सिबिल स्कोर चेक करेंगे। लगातार सिबिल चेक होने पर उस पर निगेटिव असर पड़ता है। आप सभी को दीदी अपना क्रेडिट अच्छा रखना होगा। जी हाँ, सीसीएल का लोन अगर आपको लेना है तो अपने समूह का क्रेडिट अच्छा रखना होगा, सिबिल अच्छा रखना होगा। आप लोग जो लेन देन करती हैं स्वयं सहायता समूह में बचत का, उस पैसे को आप समय से बैंक में जमा करें। जी हाँ, जैसे साप्ताहिक बैठक करती हैं तो आपका बचत, मूलधन, ब्याज जो आता है उसे आप बैंक में जमा कर दीजिए। आप अपने समूह का चेकबुक निकलवा लीजिए। जी हाँ दीदी, चेकबुक बहुत ही ज़रूरी है। चेकबुक निकालने से आपके फ़ायदे ये रहेंगे कि आप जब मीटिंग में पैसा उतारेंगी, जो राशि रहेगी, बचत, ऋण धन, मूलधन, ब्याज जो भी आपके पास रहेगा, सारे पैसे को आपको बैंक में जमा कर देना है। जब आप किसी दीदी को ऋण चाहिए तो आप चेक काट कर दे देंगी। ऐसे होगा क्या कि आपके समूह का लेन देन दिखेगा कि आप एक तरफ पैसा जमा कर रही हैं और किसी दीदी को आवश्यकता है तो चेक काट कर दे रही हैं। तो इस प्रकार आपका लेन देन बराबर बैंक में दिखेगा और आपको ज़्यादा से ज़्यादा लोन मिल सकेगा। जितना बेहतर आपका क्रेडिट स्कोर होगा, जी हाँ, आपके समूह का स्कोर होगा, बैंकों की तरफ से आपका लोन मिलने की उतनी ही ज़्यादा संभावना रहेगी। इसलिए कोशिश होनी चाहिए कि सिबिल स्कोर 750 से नीचे ना हो। इसके अलावा सिबिल स्कोर बढ़िया रहने से कम ब्याज पर लोन मिल जाता है। जी हाँ, जैसे कि पहले आपको बैंक सात परसेंट दर से ब्याज देता है, लेकिन आपका सिबिल स्कोर अगर अच्छा रहा तो आपका तीन परसेंट जो है बैंक वापस कर देता है। सालाना चार परसेंट लोन लगता है दीदी सीसीएल में। आइए जानते हैं दीदी कि कैसे सुधारें। जी हाँ, कैसे सुधारें सिबिल स्कोर। एक लाइन में कहे तो किसी भी तरह के लोन का भुगतान समय पर करें। जी हाँ, आप अगर एक एस की महिला हैं तो जो है अपना लेन देन अच्छे से रखना चाहिए। आप समय से अगर ब्याज मूलधन वापस करेंगी तो आपका पैसा बैंक में समय से जमा हो जाएगा। उसके बाद जब आपको लोन चाहिए तो चेक द्वारा आपके समूह द्वारा आपको दिया जाएगा।
आप लोग को दीदी बस ध्यान देने की है ज़रूरत। जी हाँ, आपको अपने सिविल को सुधारने की है ज़रूरत। एक लाइन में जैसे मैंने अभी बताया, फिर से करती हूँ। किसी भी तरह के लोन का भुगतान समय पर करें। Home loan, auto loan, personal loan और क्रेडिट कार्ड के इस्तेमाल में तालमेल बनाकर रखें। किसी एक तरीके के क्रेडिट पर ज़्यादा निर्भरता से अपना स्कोर ख़राब हो सकता है। करें पता आपका क्रेडिट स्कोर कितना है। जी हाँ, ये आपके मन में सवाल हो उत्पन्न होता होगा कि हमारे समूह का स्कोर कैसा है, कैसे पता करना चाहिए। जी हाँ, आपका क्रेडिट स्कोर कितना है ये आप आसानी से चंद सेकंड में पता कर सकते हैं। जी हाँ दीदी, ये आप आसानी से चंद सेकंड में पता कर सकती हैं। इसमें आप भारतीय स्टेट बैंक की मदद ले सकती हैं। इसके लिए लिंक दिया गया है। जी हाँ, जो मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप उस पर जाकर देख सकती हैं। यह पर्सनल डिटेल भरें। जी हाँ, उस लिंक पर जाकर दीदी आप पर्सनल डिटेल भरें। पैन नंबर या फिर कोई भी पहचान पत्र डिटेल यहाँ पर देनी होगी। मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी आपको यहाँ एंटर करनी होगी। जैसे ही आप ये सारी डिटेल देंगी तो आपको मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। इस ओटीपी को एंटर करने के बाद आपके सामने आपका क्रेडिट स्कोर दिख जाएगा। क्रेडिट स्कोर या सिविल स्कोर तीन अंकों का एक नंबर होता है। यह 300 से 900 के बीच हो सकता है। अगर सिविल स्कोर 900 के करीब होता है तो उसे सबसे बेहतर माना जाता है, यानी जितना अधिक होगा उतना बेहतर होगा। इसी आधार पर बैंक तय करता है कि ग्राहक को कितना लोन दिया जाए। करीब उन्यासी फीसदी लोन 750 से अधिक के सिविल स्कोर को देखकर दिए जाते हैं। दीदी मैं बताऊंगी कि रेटिंग के मायने क्या होते हैं। अगर किसी ग्राहक का 300 से 550 के बीच सिविल स्कोर है तो इसके पुअर माना जाता है। जी हाँ, बहुत ही ख़राब माना जाता है और बैंक ऐसे ग्राहकों को सीधे लोन देने से मना कर देता है। अगर सिविल स्कोर 550 से 650 के बीच है, इसे औसत माना जाता है। ऐसे में बैंक ज़्यादा ब्याज दर या फिर लोन देने से मना भी कर सकता है। वहीं अगर 650 से 750 के बीच है तो इस अच्छा माना जाता है और बैंक लोन को कंसिडर कर दे लेगा। जबकि अगर ग्राहक का सिविल स्कोर 750 से 900 के बीच है तो फिर बैंक बिना देरी किए सबसे कम ब्याज दर पर लोन ऑफर कर देगा।
तो आप अपने समूह के जो है स्कोर अच्छा करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोन पाएँ। तो चलिए दीदी, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर कर दें। आप लोग सीसीएल का प्रयास ज़रूर करें, स्कोर बढ़िया बनाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोन पाएँ, गरीबी को दूर भगाएं। जय आजीविका, धन्यवाद।